चलिए हम लोग आज जो है solution के solution का सेकेंड पार्ट स्टार्ट कर रहे हैं। solution के सेकेंड पार्ट में हम लेक्चर नंबर 8 स्टार्ट कर रहे हैं आपके लिए। हम लोग solution का फर्स्ट पार्ट यहाँ तक पढ़ चुके हैं, फर्स्ट पार्ट समाप्त हो चुका है। 1 से लेकर 7 लेक्चर तक solution पार्ट 1 चला। अब solution पार्ट 2 स्टार्ट हो रहा है। solution पार्ट 2 में जो है हम लोग लेक्चर नंबर 8 पढ़ेंगे, लेक्चर नंबर 8 का स्टडी करेंगे। और लेक्चर नंबर 8 में हम लोग क्या-क्या पढ़ेंगे इसके बारे में हम लोग vapour pressure के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पार्ट 2 जो हमें स्टडी कराता है solution का, वो vapour pressure, vapour pressure of pure liquid, vapour pressure of mixture, vapour pressure of solution, change of vapour pressure due to temperature, तो ये सभी चीज़ें हम लोग पढ़ते हैं vapour pressure पार्ट में। तो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं vapour pressure. आप अच्छी तरह जानते हो कि दुनिया का ऑलमोस्ट लगभग, ऑलमोस्ट मतलब लगभग, ऑलमोस्ट सारे लिक्विड कमोबेश अपने सरफेस से वेपोराइज करते हैं, अपने सरफेस से वेपोराइज करते हैं। Assume it that this container contains some liquid. ये कंटेनर में कुछ लिक्विड है। This liquid may be alcohol, ether, petrol, diesel, kerosene, water, कोई भी लिक्विड हो सकता है। और इस लिक्विड, ये लिक्विड जो है अपने आप, आप रूम में रखे हो, बाथरूम में रखे हो, घर में रखे हो, बाहर रखे हो, कहीं भी रखे हो, बिना गर्म किए, कम या ज़्यादा, कमोबेश ये अपने सरफेस से उड़ेगा, सरफेस से उड़ेगा। अगर आपका कंटेनर ओपन है, खुला है, तो ये वेपर बाहर चला जाएगा, ये वेपर बाहर चला जाएगा।
अगर आपका कंटेनर खुला है तो बर्तन में अगर ओपन कंटेनर है तो आपका वेपर बाहर चला जाएगा, लेकिन अगर container is closed, container is closed, there should be no छेद इन योर कंटेनर। आपके कंटेनर में कोई छेद नहीं होना चाहिए कहीं भी, means the container should be closed. तो जब आपका कंटेनर क्लोज्ड होगा तो फाइनली तब भी तो वेपोराइजेशन होगा ही होगा, तब भी तो आपके इस liquid का वेपोराइजेशन होगा, और ऐसी स्थिति में आपका वेपर जो है यहाँ इकट्ठा होगा, जमा होगा, और जब वेपर इकट्ठा होगा, जब वेपर यहाँ जमा होगा तो ये वेपर जमा होते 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 एक ऐसा स्टेज पे आ जाएगा जब ये वेपर इस वाल पर प्रेशर एग्जर्ट करना शुरू कर देगा, क्योंकि इसको निकलने की जगह नहीं मिल रही है। ठीक है, there is no छेद in your container, that's why there is no scope to escape, there is no scope to escape by the vapour. That's why the vapor starts to exert a pressure. That's why the vapor starts to exert a pressure on the wall of the container. On the wall of container. तो उस स्थिति में वेपर वाल पर प्रेशर एग्जर्ट करने लगता है, और जैसे जैसे वेपर बढ़ते जाता है वैसे वैसे प्रेशर भी बढ़ते जाता है। लेकिन एक ऐसा वक्त आता है वेपोराइजेशन होते होते जब वेपर जो है equlibrium में आ जाता है, वेपर और liquid phase, it is your liquid phase, it is your liquid phase and it is your vapour phase, it is your vapour phase, it is your liquid phase, and a time will come when liquid phase, liquid phase and vapor phase becomes in equilibrium.
एक समय आएगा, समय बीतता जाएगा, बीतता जाएगा, बीतता जाएगा और थोड़ी देर बाद एक समय आएगा जब लिक्विड फेज और वेपर फेज दोनों equlibrium में आ जाएंगे और लिक्विड वेपर में जाने का स्पीड और वेपर का लिक्विड में आने का स्पीड दोनों इक्वल हो जाएगा। और जब दोनों का स्पीड इक्वल हो जाएगा, वेपर में जाने और लिक्विड में आने का स्पीड इक्वल हो जाएगा, उस समय का मेजर किया गया प्रेशर को कहा जाता है vapour pressure. यहाँ आप देख रहे हो, when the liquid and vapour phases are in equilibrium, जब लिक्विड और वेपर फेज equlibrium में आ जाएंगे उस समय एक्सर्ट किया गया प्रेशर ही कहलाता है vapour pressure. तो इस तरह से ये vapour pressure मेजर किया जाता है और इसी को हम लोग vapour pressure कहते हैं, इसी को हम लोग vapour pressure कहते हैं और यही vapour pressure है। तो टेम्परेचर लेकिन आपका क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए, डेफिनिट होना चाहिए, टेम्परेचर चेंज नहीं करना चाहिए। तो टेम्परेचर चेंज नहीं कर रहा है, टेम्परेचर को आप कांस्टेंट रखे हुए हैं। अब क्वेश्चन ये है भाई कि ये vapour pressure किसी चीज़ पर डिपेंड भी करता है, किन्हीं चीज़, कुछ चीज़ों पर डिपेंड भी करता है। क्या vapour pressure हम चाहें कि बढ़ा दें और चाहें कि घटा दें तो क्या ऐसा किया जा सकता है एक सर्टेन स्टेट पर? तो ऑफ कोर्स किया जा सकता है। Vapour pressure independent factor नहीं है, ये बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है। Vapour pressure, vapour pressure बहुत सारी चीज़ों पर डिपेंड करता है और वो सारी चीज़ें क्या हैं, बहुत सारी चीज़ों पर जब डिपेंड करता है तो वे सारी चीज़ें हैं। पहला तो चीज़ है nature of the liquid. Liquid के नेचर पर डिपेंड करेगा vapour pressure. ठीक है, सभी लिक्विड बराबर वेपोराइज नहीं करते हैं, आपको पता होगा। वाटर जितना वेपोराइज करता है उतना ही अल्कोहल करेगा, उतना ही पेट्रोल करेगा, उतना ही डीजल करेगा, ये नहीं होता। एक्चुअली वाटर की वोलेटिलिटी कम है और लिक्विडों के उड़ने की टेंडेंसी को हम लोग वोलेटिलिटी कहते हैं। जो लिक्विड या जो सबस्टांस उड़ सकता है उसे वोलेटाइल कहते हैं और जो नहीं उड़ सकता है उसे नॉन वोलेटाइल कहते हैं।
तो इनकी वोलेटिलिटी पे भी डिपेंड करता है। अब रही बात, आप देखिएगा, आप जो है पेट्रोल में उंगली डालिए और पानी में उंगली डालिए, दोनों में आप उंगली डाल के एक्सपेरिमेंट आप घर पे कीजिएगा। आप दोनों उंगली डालिएगा, एक पेट्रोल में एक पानी में, तो आपको महसूस होगा एक उंगली में ज़्यादा ठंडा लगेगा। तो कौन सी उंगली में ज़्यादा ठंडा लगेगा? तो जो उंगली, जो फिंगर आप पेट्रोल में डालेंगे उस फिंगर में ज़्यादा ठंडा लगेगा। इसका मतलब पेट्रोल की वोलेटिलिटी अधिक है वाटर की वोलेटिलिटी से, यानी पेट्रोल ज़्यादा तेज़ी से उड़ता है किसके तुलना में, किसके कंपैरिजन में, वाटर के कंपैरिजन में। तो कुछ लिक्विड ज़्यादा वोलेटाइल होते हैं, कुछ लिक्विड ज़्यादा उड़ते हैं, कुछ कम उड़ते हैं। तो यही हुआ नेचर ऑफ liquid. Liquid के नेचर पे डिपेंड करेगा कि किस लिक्विड का नेचर कैसा है। ठीक है, कुछ लिक्विड ज़्यादा उड़ते हैं और कुछ लिक्विड कम उड़ते हैं। दूसरा फैक्टर है आपका टेम्परेचर। vapour pressure जो है, टेम्परेचर इंक्रीज करने से vapour pressure बढ़ जाएगा। अगर आप यहाँ से गर्म करोगे, नीचे से गर्म करोगे, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो वेपर ज़्यादा निकलेंगे, तो vapour pressure अधिक हो जाएगा। तो टेम्परेचर पर भी डिपेंड करेगा। अगर आप कूलिंग कर दोगे तो वेपर जो है क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन हो जाएगा, वेपर कंडेंस कर जाएगा और कंडेंस करके लिक्विड बन जाएगा, तो वेपर का क्वांटिटी घट जाएगा और वेपर की क्वांटिटी घट जाएगी तो वेपर का प्रेशर घट जाएगा, वेपर का प्रेशर घट जाएगा। तो ये आपको बेनिफिट मिलता है और मिलेगा। तो टेम्परेचर पर भी डिपेंड करता है। और तीसरी चीज़ प्रेजेंस ऑफ इम्प्योरिटीज। अगर लिक्विड में कोई इम्प्योरिटी डाल दीजिएगा, जैसे कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाल दीजिएगा, जैसे पानी में थोड़ा सा शुगर डाल दीजिएगा, जैसे पानी में थोड़ा सॉल्ट डाल दीजिएगा, तो पानी का वेपर बनने की टेंडेंसी अधिक होती है, लेकिन सॉल्ट डाल देने के बाद उसकी टेंडेंसी थोड़ी घट जाएगी। यानी कोई भी नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट जो उड़ने वाला सॉल्यूट नहीं है, जैसे यूरिया, ग्लूकोज, सॉल्ट, शुगर, ये सब में से कोई भी चीज़ अगर आप वाटर में डाल देते हो, पानी में डाल देते हो, तो उस पानी के भाप बनने का टेंडेंसी कम हो जाएगा, वेपराइजेशन का स्पीड कम हो जाएगा, तो vapour pressure भी कम हो जाएगा। तो इस तरह vapour pressure कम हो जाता है, तो इससे आपको बेनिफिट मिलेगा, vapour pressure कम हो गया।
तो अगर आप जो है कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालिएगा तो वेपर प्रेशर लोअर, लोअर होगा, घटेगा। अगर आप जो है क्या करेंगे, मोर वोलेटाइल liquid डालते हैं तो vapour pressure और बढ़ जाएगा। ठीक है, ये चीज़ होता है, ये कॉन्सेप्ट होता है। ठीक है, अब नेक्स्ट पर हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट, हाँ, तो अब हम लोग जो है देखते हैं measurement of vapour pressure. Vapour pressure कैसे मापा जाता है, कैसे आप मापोगे? तो आप जानते हो कि प्रेशर मापने के इंस्ट्रूमेंट होता है। प्रेशर मापने का इंस्ट्रूमेंट हमने आपको प्रॉपर्टीज ऑफ गैस 11th के टॉपिक में बताया है। और प्रेशर मापने के लिए मैनोमीटर मशीन होती है, ठीक है, और ये है क्लोज्ड एंड मैनोमीटर, और इसी से हम लोग vapour pressure मेजर करेंगे। सबसे पहले vapour pressure मेजर करने के लिए आप जो है क्या करो कि इसमें आप एक liquid ले लो, liquid, जिस liquid का vapour pressure मेजर करना है। इसमें आप वाटर ले लो। वाटर आपका थर्मोस्टेट का काम करेगा, थर्मोस्टेट का काम करेगा। मतलब वाटर जो है इस आपके liquid का टेम्परेचर कांस्टेंट करके रखेगा, यानी बढ़ने घटने नहीं देगा। That is thermostat. Thermostat का मतलब हो गया, थर्मो मतलब हीट या टेम्परेचर, स्टैट मतलब फिक्स, कांस्टेंट, रुका रहना। तो जो है ये liquid है। अब इस liquid में आप क्या ले सकते हो, तो इस liquid में आप चाहो तो पेट्रोल ले सकते हो, डीजल ले सकते हो, केरोसिन ले सकते हो, अल्कोहल ले सकते हो, ईथर ले सकते हो। मान लो अल्कोहल ही तुमने ले लिया, अल्कोहल, अल्कोहल ये पीने वाला अल्कोहल नहीं लेना, ये जो है मिथाइल अल्कोहल ले लो, इसमें C H three O H, ये भी अल्कोहल है लेकिन ये पिया नहीं जाता। तो जो है आपने अल्कोहल ले लिया, अल्कोहल जो है ये liquid है। अब ये liquid लगेगा वेपोराइज करने। और एक चीज़ और ध्यान देना, इसके ऊपर पहले से जो गैस है उसको वैक्यूम पंप लगा के निकाल देना है। इसके ऊपर पहले से जो भी गैसें हैं उसे वैक्यूम पंप लगाकर निकाल देना है और तब वैक्यूम पंप के माउथ को क्लोज कर देना है, पैक कर देना है। ठीक, इसके बाद ऑटोमेटिकली ये मिथाइल अल्कोहल वेपर बनने लगेगा। ठीक इधर से अब पैक हो गया है और ये वेपर जो है धीरे धीरे इधर से निकलेगा और इधर आएगा। शुरू में आप देखो इसमें मरकरी भरा हुआ है, ये ब्लैक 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 जो देख रहे हो ये क्या है? मरकरी। ये मरकरी है, एच जी है। और ये मरकरी जो ब्लैक देख रहे हो ये शुरू में लेवल दोनों तरफ का बराबर है, शुरू का लेवल इधर और इधर बराबर है था। स्टार्टिंग में जब तुम लिए थे तो इधर का लेवल और इधर का लेवल इक्वल था, और बाद में जैसे जैसे वेपर इधर से आता गया, जैसे जैसे वेपर इधर से आता गया, वैसे वैसे इधर vapour pressure ये बढ़ता गया। वेपर इस मरकरी को दबाने लगा और जैसे जैसे मरकरी को दबाने लगा, मरकरी इस, इस जो है आर्म में नीचे चलता गया और इस आर्म में ऊपर चलता गया। शुरू में दोनों तरफ बराबर था। You like tube है, देख रहे हो, you like tube के पहला आर्म में, इस आर्म में जो हाइट था वही हाइट इस आर्म में भी था, दोनों आर्म में हाइट जो है बराबर था। लेकिन जैसे जैसे इस लिक्विड का वेपर बढ़ा और वेपर ने प्रेशर दिया तो वेपर का प्रेशर बढ़ता गया, मरकरी इधर नीचे चलता गया और इधर ऊपर चलता गया। और एक ऐसा वक्त आता है जब ये equlibrium state में जब पहुंचता है, जब ये अल्कोहल का वेपर अपने equlibrium state में पहुंचता है, तो उस समय equlibrium state में जो है ये एक सर्टेन स्टेज में आकर रुक जाता है। उसके बाद इसका नीचे जाना रुक जाएगा, इसका ऊपर जाना रुक जाएगा। तो समझ जाओ कि ये स्टेट आ गया। कौन सा स्टेट आ गया? equlibrium आ गया। एक स्टेट आ गया, कौन सा? equlibrium state आ गया, equlibrium आ गई। तो अब हमको equlibrium आ गई, अब यहीं रुक जाएगा। तो अब तुम हाइट का मेजरमेंट करो कि ये लोअर आर्म वाले से अपर आर्म वाले का हाइट कितना है, नीचे वाले से ऊपर वाले का हाइट कितना है, यानी मरकरी का हाइट मेजर कर लो। और मरकरी के हाइट को उसकी डेंसिटी और जी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो 9.8 होता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी से मल्टीप्लाई करोगे तो vapour pressure मिल जाएगा तुम्हें। तो vapour pressure निकालने का ये तरीका है। vapour pressure में आप जो हाइट होगा वो हाइट लिख दीजिएगा। आप डेंसिटी जानते हैं मरकरी का कितना, 13.6 लगभग, थर्टीन पॉइंट सिक्स लगभग होता है। और ये एसेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी आप डाल दीजिए, सीजीएस यूनिट में डालिएगा अगर तो नाइन, नाइन हंड्रेड एट्टी डालिएगा, एसआई यूनिट में डालिएगा तो नाइन पॉइंट एट डालिएगा, डाल दीजिए और अपनी हाइट रख दीजिए। ये मेजरमेंट हो गया कितना इस मिथाइल अल्कोहल का वेपर जो है प्रेशर दे रहा है। तो आपका equlibrium state पर जो है vapour pressure पता चल गया। अब ज़रा सोचो, तुमको सोचने का दो सेकंड मौका देंगे। ये सोचो कि इस अल्कोहल का जो मिथाइल अल्कोहल है लिक्विड तुम्हारे कंटेनर में, सोचो कि इसके टेम्परेचर को थोड़ा अगर बढ़ा देते हैं equlibrium state में पहुंचने के बाद इसके टेम्परेचर को थोड़ा सा बढ़ा देते हैं, ठीक। तो इसके टेम्परेचर को जैसे ही थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो क्या होगा, इधर क्या असर पड़ेगा, कुछ तो होगा। इधर टेम्परेचर बढ़ाओगे तो कुछ तो होगा। अब तुम सोचो, दो सेकंड का टाइम है कि इधर क्या होगा, यानी ये मरकरी का लेवल यहाँ और ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा, ये तुम सोच के बताओ। यही तुम्हारे सामने क्वेश्चन है कि टेम्परेचर बढ़ाने से यहाँ मरकरी का लेवल ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा या वहीं पर रह जाएगा, कुछ नहीं होगा। सोच लिए? देखो अब मैं बता देता हूँ, जैसे ही तुम टेम्परेचर बढ़ाओगे तो अभी-अभी आपको थोड़ी देर पहले बोले थे कि टेम्परेचर बढ़ाने से वेपोराइजेशन बढ़ता है, भाप ज़्यादा निकलेगा। गर्म करोगे कोई चीज़ को तो भाप अधिक निकलेगा, तो टेम्परेचर बढ़ाने से इसमें से भाप ज़्यादा निकलने लगेगा, भाप ज़्यादा निकलेगा यानी वेपर ज़्यादा निकल रहा है। अब वेपर ज़्यादा निकलेगा तो ये आएगा और इधर इसको क्या होगा, ज़्यादा जोर से दबाएगा, भाप अधिक निकलेगा तो प्रेशर वेपर का बढ़ जाएगा, और ज़्यादा जोर से जब इसको दबाएगा तो ये कहाँ जाएगा, ये जाएगा नीचे, तो ये लिक्विड कहाँ जाएगा, ये जाएगा ऊपर। जब इधर और दबाएगा नीचे जाएगा तो ये लिक्विड और ऊपर जाएगा और ये हाइट और बढ़ जाएगी, और हाइट बढ़ेगी तो vapour pressure बढ़ जाएगा। और अगर तुम यहाँ ठंडा करोगे, अगर अल्कोहल को गर्म ना करके क्या करो, ठंडा करो, तो अगर तुम ठंडा करोगे तो ठंडा करोगे तो जो यहाँ भाप है वो भी जम के पानी बन जाता है। भाप ठंडा करने से क्या बन जाता है, पानी बन जाता है, लिक्विड बन जाता है। तो ये अगर ठंडा करोगे तो ये मिथाइल अल्कोहल का वेपर भी क्या बन जाएगा, लिक्विड, और इधर ये लिक्विड बढ़ जाएगा।
और लिक्विड बढ़ जाएगा तो यहाँ वेपर का अमाउंट घट जाएगा। अब वेपर का अमाउंट घट जाएगा तो यहाँ पर प्रेशर क्या हो जाएगा, दबाव, दबाव कम हो जाएगा। और ये दबाव जब कम होगा तो इधर मरकरी ऊपर जाने लगेगा, इधर का मरकरी, इधर के आर्म में जो मरकरी है वो ऊपर जाने लगेगा और इधर के आर्म में जो मरकरी है वो नीचे जाने लगेगा। इधर के आर्म वाला मरकरी ऊपर जाने लगेगा और इधर के आर्म वाला मरकरी नीचे जाने लगेगा। तो इस तरह टेम्परेचर घटाने से ये नीचे जाएगा तो हाइट घट जाएगा, और हाइट घट जाएगा तो vapour pressure घट जाएगा। और ये मेजरमेंट जो हुआ equlibrium पर हुआ, और equlibrium पर rate of vaporisation, R for rate, rate मतलब स्पीड, स्पीड मतलब वेलोसिटी, तो आर मतलब rate, rate of vaporisation, vaporisation का स्पीड बराबर होता है किसके, रेट ऑफ कंडेंसेशन के equlibrium पर। तो दोनों का स्पीड सेम हो जाता है। जैसे आप देखो रेट ऑफ वेपोराइजेशन तो एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर कांस्टेंट होगा, ये पैरेलल जा रहा है यानी equlibrium में रहेगा। अब रेट ऑफ कंडेंसेशन, जैसे जैसे यहाँ भाप बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे यहाँ वेपर बढ़ता जाएगा, वैसे वैसे कंडेंसेशन धीरे धीरे बढ़ेगा। कंडेंसेशन शुरू में जीरो रहेगा भाई, कंडेंसेशन का रेट शुरू में जीरो रहेगा, लेकिन जैसे जैसे यहाँ वेपर का अमाउंट बढ़ेगा वैसे वैसे कंडेंसेशन बढ़ेगा, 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 और बढ़ते बढ़ते एक ऐसा टाइम आएगा, एक ऐसा टाइम आएगा जब ये वेपोराइजेशन के रेट को टच कर देगा। तो एक ऐसा टाइम आएगा जब ये वेपोराइजेशन के रेट को टच कर देगा, तो उस समय equlibrium आ गया। उस समय क्या हो गया, equlibrium आ गया। और यही स्टेज है, इसी पर दोनों सेम चलने लगेगा। इसी पर चल रहा है वेपोराइजेशन भी और इसी पर चल रहा है कंडेंसेशन भी, दोनों लाइन एक ही साथ चलने लगेगी। और दोनों लाइन जब एक ही साथ चलने लगी तो समझ जाओ कि equlibrium आ गया। ये हुआ टाइम ऑफ equlibrium, यानी equlibrium अटेन करने का टाइम हुआ। equlibrium इतनी देर में अटेन हो गई, प्राप्त हो गई, आ गई, ठीक है। और इस तरह equlibrium पर पहुंच गया। और इसी समय जो प्रेशर मिलता है वो vapour pressure कहलाता है।
अब देखते हैं हम लोग वेरिएशन ऑफ vapour pressure जो है, variation of vapour pressure, variation of vapour pressure with temperature. आप देखे हो कि यहाँ टेम्परेचर अगर बढ़ाओगे तो vapour pressure बढ़ेगा, टेम्परेचर अगर घटाओगे तो vapour pressure घटेगा, आप तो देखे हो, ठीक। तो आखिरकार कितना टेम्परेचर बढ़ाने से कितना vapour pressure बढ़ता है, इसको जानना है हम लोगों को। हम लोग अब इसको जानने की कोशिश करेंगे कि कितना टेम्परेचर बढ़ाने से कितना vapour pressure बढ़ता है, इसको जानने की कोशिश करते हैं। तो इसके जानने के लिए क्लॉसियस एंड क्लेपरॉन नाम के साइंटिस्ट एक थर्मोडायनेमिक रिलेशन बताए। क्लॉसियस एंड क्लेपरॉन नाम के साइंटिस्ट एक थर्मोडायनेमिक रिलेशन बताए, जो हम थर्मोडायनेमिक्स में आपको बता भी चुके हैं। उस थर्मोडायनेमिक्स के रिलेशन के अनुसार ये वेपर, ये हुआ vapour pressure, आप ध्यान देना, ये हुआ vapour pressure और ये हुआ change in temperature, D T, D T, D T मतलब टेम्परेचर कितना आप चेंज कर रहे हैं, that is change in temperature. ये है आपका टेम्परेचर, ये आर हो गया यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, और डेल्टा एच यू ये भी बताए हैं enthalpy change of the liquid, ये डेल्टा एच यू होगा heat of vapour minus heat of liquid. Vapour के हीट और लिक्विड के हीट में जो चेंज होगा that is delta H U, ठीक है। तो एक खास टेम्परेचर पर, यानी चेंज इन लैटेंट हीट एक तरह से। तो जो है ये जो है आप पुट कर देंगे इसको। अब हम लोग इंटीग्रेट करेंगे कि आप किस टेम्परेचर से किस टेम्परेचर तक गर्म किए हो। मान लो कि तुम शुरू में टेम्परेचर था, आ, 300 केल्विन और 300 केल्विन तुम्हारा टी वन टेम्परेचर था। 300 केल्विन पर जब टेम्परेचर था उस समय इसका vapour pressure जो है था पी वन। अब 300 से तुम बढ़ा के लेके चले गए, इसका टेम्परेचर टी टू कितना 400 केल्विन। तो अब, अब कोई पूछेगा कि अब बताइए कि 300 केल्विन पर vapour pressure पी वन था तो 400 केल्विन पर vapour pressure क्या होगा, तो उस समय निकलेगा vapour pressure पी टू, ठीक है। इसी को निकाल लेंगे हम लोग। कैसे निकलेगा, तो इसको जब हम लोग टी वन से टी टू पर इंटीग्रेट करेंगे इसे, तो प्रेशर भी पी वन से पी टू पे इंटीग्रेट होगा। तो पी वन से पी टू रेंज में हम इंटीग्रेशन करेंगे, lower limit P one, upper limit P two. Integration जो है D L N P is equal to delta H U by R integration T one to T two D T by T square.
अब आप इसको इंटीग्रेट कर देंगे, टोटली इंटीग्रेट कर देंगे और इसमें लॉग में चेंज भी कर देंगे। पहले इंटीग्रेशन में ये नेचुरल लॉग एल एन आएगा, ठीक है, और उसके बाद इंटीग्रेट होके फाइनल फार्मूला आ जाएगा log P two by P one is equal to delta H U by two point three zero three R T two minus T one by T one T two. इसमें आप जो है ये फार्मूला लगा के आप यहाँ टी वन रख देंगे, टी टू रख देंगे, टी वन रख देंगे थ्री हंड्रेड, टी टू रख देंगे फोर हंड्रेड, दोनों रख दिए आप। एंथैल्पी चेंज आपको।